नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि प्याज की फसल में थ्रिप्स और पीलापन की समस्या को हम किस प्रकार से दूर कर सकते हैं। बहुत सारे किसान भाई प्याज की खेती करते हैं, लेकिन प्याज की फसल में ज़्यादातर पीलापन की समस्या को देखकर किसान भाई चिंतित हो जाते हैं। और प्याज की फसल एक ऐसी फसल है जिसमें सबसे ज़्यादा पीलापन की समस्या आती है और इसी पीलापन की समस्या के चलते हमारी फसलों में जलेबी रोग जैसी खतरनाक समस्याएं आ जाती है। तो अब सवाल यह खड़ा होता है कि हम प्याज फसल से पीलापन को किस प्रकार से दूर करें, थ्रिप्स की समस्या को किस प्रकार से ख़त्म करें ताकि हमारी प्याज की फसल सुरक्षित और सही तरीके से खड़ी रहे। तो आज के इस वीडियो में हम कुछ टेक्निकल आपको दिखाने वाले हैं जिनका उपयोग करके आप प्याज की फसल में थ्रिप्स की समस्या को बहुत ही आसानी के साथ में ख़त्म कर सकते हैं और पीलापन की समस्या को भी दूर कर सकते हैं। वो टेक्निकल कौन से हैं उनके बारे में आपको इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है और इस वीडियो को आप लोग आखिर तक देखिएगा ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ जाएगी। वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो या फिर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को नीचे दिए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास आई घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि आगे भी आपको नई नई जानकारियाँ हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। किसान भाइयों, अब बात करते हैं प्याज फसल के बारे में। तो प्याज की फसल में थ्रिप्स और पीलापन की समस्या एक आम समस्या मानी जाती है। मतलब कि अगर प्याज की फसल में हम थोड़ी सी भी चूक कर लेते हैं, थोड़ी सी भी गलतियां कर बैठते हैं तो प्याज की फसल में सबसे पहले पीलापन की समस्या देखने को मिलती है। तो अब बात आती है कि इन समस्याओं को दूर करने के लिए हमें कौन-कौन से दवाइयों का उपयोग करना चाहिए। तो देखिए किसान भाइयों, अगर आपकी प्याज फसल में थ्रिप्स की समस्या आ रही है तो आपको थ्रिप्स की समस्या के रोकथाम के लिए जो पीआई कंपनी की रॉकेट आती है इंसेक्टिसाइड, उसका उपयोग करना पड़ेगा। रॉकेट में प्रोफेनोफॉस साइपरमेथ्रिन टेक्निकल पाया जाता है, तो आपको रॉकेट का उपयोग थ्रिप्स के लिए करना चाहिए। और इसके साथ में आपको लेना है सी एम पिचहत्तर, जो कि है उसके अंदर कार्बेंडाजिम और मेनकोजेब दो टेक्निकल पाए जाते हैं जो कि एक सिस्टमेटिक और कॉन्टेक्ट फंगिसाइड का काम करते हैं। तो एक तो इंसेक्टिसाइड के रूप में आपको, कीटनाशक के रूप में आपको लेना है रॉकेट और फंगिसाइड के रूप में लेना है आपको सी एम पिचहत्तर। किसान भाइयों, इन्हीं के साथ में आपको क्रॉस करना है एसीफेट। एसीफेट क्या करेगा कि एसीफेट एक कॉन्टेक्ट इंसेक्टिसाइड होता है जो उसके संपर्क में आने वाले सभी प्रकार के कीड़ों को तुरंत ही खत्म कर देगा। जब भी हम कॉन्टेक्ट इंसेक्टिसाइड का अपनी फसलों पर स्प्रे करते हैं तो चाहे कोई सा भी कीट हो, उस दवा के संपर्क में आते से ही पाँच से पाँच से दस मिनट के अंदर वह जीव खत्म हो जाता है। तो आपको ये तीनों टेक्निकल एक साथ में मिक्स करना है। अब बात आती है इनकी मात्रा की, तो रॉकेट आप 400 एम एल पर एकड़ के हिसाब से और 40 एम एल पर टंकी के हिसाब से ले सकते हैं और सी एम पिचहत्तर कार्बेंडाजिम मेनकोजेब की अगर बात की जाए तो आप 25 ग्राम पर पंप और 250 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं। एसीफेट की बात की जाए तो एसीफेट भी आप 25 ग्राम प्रति पंप और 250 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से तीनों को एक साथ में गोल बनाकर स्प्रे कर सकते हैं। और किसान भाइयों याद रखिएगा कि जब भी आप इन दवाइयों का स्प्रे कर रहे हैं इनके साथ में एक सिलिकॉन बेस्ड चिप को जरूर लें ताकि आपकी दवाइयों का रिजल्ट 100 में से 100% मिल सके। और अगर आपकी प्याज फसल में और ज़्यादा पीलापन है तो आप इसके साथ में एन पी के उन्नीस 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 भी मिक्स कर सकते हैं, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास तीनों की मात्रा पाई जाती है, जो आपकी प्याज फसल की ग्रोथ भी अच्छी बनाएगी। तो यह जो मैंने टेक्निकल बताए हैं, इन टेक्निकल का अगर आप यूज करते हैं सही समय पर तो आप अपनी प्याज फसल में थ्रिप्स की समस्या को दूर कर सकते हैं। और इन टेक्निकल का उपयोग आप 30 से लेकर 60 दिन के बीच में या फिर 70 दिन की अवस्था में जब चाहें कर सकते हैं। किसान भाइयों जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हम मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।